हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का लर्न एंड फन कॉमर्स के हमारे इस चैनल पर। This is your educator Ujjwala Punj और आज मैं एक बहुत ही स्पेशल सा सेशन लेकर आई हूं जहां मैं आप लोगों की बहुत सारी कंफ्यूजन क्लियर करने आई हूं और आपको बताने आई हूं what are the best books for commerce stream. बच्चों आज के इस सेशन में हम लोग बेस्ट बेस्ट बुक्स देखने वाले हैं। This is not a sponsored video यार, मैं बस आपको बताऊंगी कि आपके accountancy, business studies, economics, mathematics जैसे सब्जेक्ट्स के लिए कौन कौन सी रेफरेंस बुक्स आप लोगों को फॉलो करनी है। तो चलिए आज के हमारे सेशन को चालू कर लेते हैं। लेकिन सबसे पहले बच्चों एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात हम लोग करेंगे और वो इंपॉर्टेंट बात है हमारे बिलीवर्स बैच टू पॉइंट ओ की। बच्चों हमारा बिलीवर्स बैच चालू हुआ था, लेकिन उसके बाद बहुत सारे बच्चे जो कि अपने टेंथ के रिजल्ट का वेट कर रहे थे उन्होंने उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर दिया था। But as teachers and as our Learn and Fun team हम उन लोगों को बिल्कुल भी निग्लेक्ट नहीं कर सकते थे और इसी वजह से उन सभी की स्पेशल रिक्वेस्ट पर हम लेकर आ गए हैं बिलीवर्स टू पॉइंट ओ, यानी कि बिलीवर्स बैच को फिर से चालू किया जा रहा है हमारे नए बच्चों के लिए। स्टार्टिंग डेट है twenty second of May and हमारे क्लास इलेवेंथ ट्वेंटी ट्वेंटी three के लिए इस बैच को चालू किया जा रहा है। तो मैं आपको यहीं पे बता देती हूँ कि हमारी जो कॉमर्स स्ट्रीम है बच्चों, कॉमर्स स्ट्रीम के जितने भी हमारे बच्चे होंगे उनको accounts, B S T, economics, maths, English ये सारे सब्जेक्ट्स तो मिलेंगे ही, अलॉन्ग विद सी यू ई टी की क्लासेस भी मिलेंगी। इस बैच में सारी चीजें कवर्ड है, कॉमर्स के subjects plus C U E T. Last year का बिलीवर्स बैच भी मिलेगा ताकि अगर कुछ आगे पीछे चल रहा है स्कूल में तो आप पुराने बैच को देखकर कवर कर सको। Live session, Zoom seminars teachers के साथ ताकि आप लोगों का इंटरेक्शन बना रहे और सुपर फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस के P D F along with a lot of features जैसे detail lectures, one shot lectures, homework, notes, वो सारी चीजें तो यार है ही है, वो तो मिलेंगी ही मिलेंगी। ठीक है। हमारा बच्चों ये जो बिलीवर्स बैच है वैसे तो it is for seven triple nine यानी कि एट थाउजेंड, लेकिन अभी हमको ये बैच फिफ्टी परसेंट ऑफ में मिल रहा है, that is for three triple nine till thirty first of May. तो जल्दी से जाइए यार और हमारी डाउटनट की ऐप पर आपको ये कोर्स मिलेगा बिलीवर्स कूपन कोड लगाने के बाद। हमारा नंबर दे रखा है WhatsApp number nine two eight nine double one nine five double four और साथ ही में हमारा calling number zero one two four seven one five eight two five zero. तो चलिए ये बात एकदम क्लियर है, I see you in the batch and फटाफट से आ जाते हैं हम लोग और यहाँ पर अपनी best books for commerce की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बच्चों चालू करते हैं हमारी मैथमेटिक्स से। नो डाउट मैथमेटिक्स में हमेशा जो बेस रहना चाहिए वो एन सी ई आर टी ही रहना चाहिए। मेरे पास खुद मैथमेटिक्स सब्जेक्ट इलेवन ट्वेल्थ में था, so I can tell you सही में मैं बच्चों एन सी ई आर टी कम से कम पांच से छह बारी कर चुकी थी प्रैक्टिस, ठीक है, पूरी एन सी ई आर टी एक एक क्वेश्चन, तो मेरे को सारे क्वेश्चंस एकदम ऐसे याद से हो गए थे, सबके आंसर्स आते थे। उसी सेम तरीके से एन सी ई आर टी को तो आपको बेस बना के चलना ही है। एन सी ई आर टी की एक एग्जाम्पलर आती है उसको भी कवर कीजिएगा, वो थोड़े हाई लेवल क्वेश्चंस होते हैं, but yes very important. Examples तो एन सी ई आर टी के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट चीज है यहाँ पे R D Sharma, R S Agarwal, इन दो किताबों को तो कोई बच्चा ऐसा है नहीं जो जानता नहीं है। बहुत ही ज्यादा अच्छी बुक्स हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए। और बच्चों देखिए, मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है, कॉन्सेप्ट समझने के बाद आपको उसको अप्लाई करना होता है, but you need a lot of questions to perfect your mathematics. और कितने भी क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर लो, it is never enough. तो it's better कि आप लोग ऐसी अच्छी अच्छी बुक्स खरीद के रख लीजिए, या फिर पता है एक बहुत अच्छी चीज़ है कि अगर इतनी ज़्यादा बुक्स भी आपको नहीं खरीदनी है तो it is better कि आप अपने कुछ दो चार फ्रेंड्स के साथ मिलकर पैसे कॉन्ट्री करके बुक्स को खरीद लो कि यार चलो कभी मेरे को आरडी पढ़नी है फिर तुमको पढ़नी है, तो ऐसे करके आप, आप अपने पैसे भी बचा सकते हैं और बहुत सारी बुक्स को भी यूज करके पढ़ सकते हैं। तो दैट तो you have to do. साथ ही में एम एल अग्रवाल की भी एक किताब है, ये भी बहुत अच्छी है आपके मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस के लिए। मैथ्स के बाद मैं आती हूँ नेक्स्ट सब्जेक्ट, यानी कि एक नया नया सब्जेक्ट जिससे आप लोग इंट्रोड्यूस हुए हैं क्लास इलेवेंथ में, that is business studies. Business studies बच्चों एक प्योरली थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, तो एनसीईआरटी में आप उसको सिर्फ तभी रेफर करोगे जब आपको मेन हेडिंग्स, जैसे आंसर के अंदर हमारा होता है ना कि हमको हेडिंग्स लिखनी होती है फिर उसके अंदर पॉइंटर्स लिखने होते हैं, एनसीईआरटी is best कि आप हेडिंग्स एनसीईआरटी से निकालें, ठीक है। बाकी समझने के लिए संदीप गर्ग और पूनम गांधी जैसी भी किताब्स हैं, किताब्स बोल रही हूँ, बुक्स हैं, तो इन किताबों का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। संदीप गर्ग की बुक बहुत अच्छी है बीएसटी के लिए और पूनम गांधी की बुक भी, ठीक है। So any one of them, like don't buy everything. यहाँ पे मैं ये नहीं लिख रही हूँ कि सब खरीद लो, एनसीईआरटी तो देखो होनी ही होनी चाहिए, हेडिंग्स वहीं से लेनी है, बाकी जो मटेरियल है वो संदीप गर्ग या पूनम गांधी की कोई भी एक बुक देख आना बुक शॉप में जाकर, अच्छे से जांच पड़ताल करके जो उनसी बुक थोड़ी ज्यादा अच्छी लग रही हो उसको खरीद लीजिएगा। नेक्स्ट आते हैं हम लोग अपनी accountancy पर। accountancy बच्चों एक नया नया सब्जेक्ट है फिर से अगेन, और accountancy के लिए काफी ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है। स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम लगेगा चीजों को समझने में, बट बाद में accountancy आपको बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लगने लगेगी। तो देखिए T S Grewal, S C Sharma, D K Goyal और एनसीईआरटी। एनसीईआरटी तो देखो है ही है हेडिंग्स वगैरह के लिए, वो तो चाहिए ही चाहिए। प्लस टी एस ग्रेवाल और एस सी शर्मा आप लोगों के थ्योरी पोर्शन को कवर करने के लिए काफी ज्यादा काम में आएगी। वहीं पे जो डी के गोयल की किताब है ये आपके प्रैक्टिस में काम में आएगी, अगर आपको क्वेश्चंस वगैरह प्रैक्टिस करने होंगे, है ना, तो उसके लिए डी के गोयल की किताब आपके काम में आएगी। तो थ्योरी के लिए कोई एक बुक खरीद लीजिएगा और प्रैक्टिस के लिए वो एनसीईआरटी तो होगी ही है आपके पास। लास्ट में बात कर लेती हूँ अपने सब्जेक्ट यानी कि economics के बारे में। बच्चों economics के अंदर मैं बहुत बारी बता भी चुकी हूँ, फिर से एक बार बता देती हूँ। माइक्रो इकोनॉमिक्स के लिए there are two books, इनमें से आप एक खरीद लीजिए, बेस्ट जो भी आपको लगे। uh, मैं खुद टी आर जैन वी के ओरी को रेफर करती हूँ, लेकिन आप संदीप गर्ग या फिर इसमें से कोई भी एक किताब खरीद सकते हैं। तो इससे आपका जो माइक्रो इकोनॉमिक्स का पोर्शन है, क्योंकि देखो एनसीईआरटी माइक्रो इकोनॉमिक्स की I would I would never recommend कि आप उससे जो है पढ़े, क्योंकि वो एक तो बहुत ही प्लेन सी किताब है, प्लस उसमें ढंग से समझ भी नहीं आएंगी आपको चीजें। तो it's better कि आप संदीप गर्ग या फिर टी आर जैन वी के ओरी में से एक बुक परचेज कर लें जहां से आप अपनी थ्योरी को समझ सकते हैं। ऑल्दो लेक्चर्स तो बच्चों आपके लिए है ही, मैम तो है ही, बिलीवर्स बैच तो है ही, वहां तो सब तैयारी चली रही है, तो वहां से भी रेफर कर सकते हो। प्लस अपने लाइक बुक्स के लिए आप इन दोनों में से एक खरीद सकते हैं, बुक शॉप में जाके देखो, बेटर समझ में आएगा। स्टैटिस्टिक्स के लिए एन एम शाह की किताब है, ठीक है। देखिए बच्चों, आप लोगों के बिलीवर्स बैच में और आ, मतलब हम लोग पढ़ा ही रहे हैं, सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, तो अंडरस्टैंडिंग तो आपकी वहीं से कंप्लीट हो जाएगी। बुक्स बेसिकली हम इसलिए लेते हैं ताकि हम ज्यादा से ज्यादा चीजों को प्रैक्टिस कर सकें, एग्जाम में नहीं तो कैसे लिखेंगे, ठीक है। So it's very very important. तो यहाँ पे मैंने आपको सारी बुक्स बता दी हैं जो कि आपको रेफर करनी है या आप कर सकते हो। So take your own decision and अच्छे से प्रिपेयर करना चालू कर दीजिए बच्चों, क्योंकि ये सारा मटीरियल ना अगर आप अभी से ही खरीद लेंगे तो it's best for you. बाद में फिर आपको एग्जाम टाइम पे भागना दौड़ना नहीं पड़ेगा और उस टाइम पे फिर आप एक दो दिन में बुक्स का कुछ उखाड़ भी नहीं लोगे। तो इसलिए पहले ही खरीद लो, अपनी तैयारी पहले से ही चालू रखो। ऐसा ना हो कि एग्जाम टाइम पे एक दिन पहले हम बुक शॉप पे भाग रहे हैं, फिर वहां से किताब लेके आ रहे हैं, कुछ फायदा नहीं होगा उसको खरीदने का, पैसे जाया ही जाएंगे, ठीक है। सो do this अभी से ही and I will see you all next time. तब तक के लिए take care and bye bye guys, bye.